नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है आपका प्यारे से चैनल Techby SP में। बिहार संविदा कर्मियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी फाइनली नीतीश कुमार जी ने आज दे दिया है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे अभी तक नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिएगा। इससे क्या होगा, बिहार के संविदा कर्मियों से जितनी भी अपडेट आएंगे सबसे पहले आपको देखने और सुनने को मिलेगा। तो जैसा कि प्यारे साथियों आप लोग मेरे थंबनेल पे देख रहे हैं, नीतीश कुमार जी ने कह दी बड़ी बात। जी हाँ, आज फाइनली नीतीश कुमार जी ने बहुत बड़ी बात कह दी है बिहार के संविदा कर्मी के नियमितीकरण को लेकर के। तो नीतीश कुमार जी ने ऐलान करते हुए कहा है कि अब बिहार में जो है 25 फरवरी से सभी संविदा कर्मियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी होने वाली है। यानी 25 फरवरी से जो है बिहार के संविदा कर्मियों का नियमितीकरण प्रक्रिया शुरू हो रहा है। उन सभी संविदा कर्मियों को अब सरकारी कर्मचारी का दर्जा मिलेगा, इसमें किसी भी प्रकार का डाउट नहीं है। ऐसा नीतीश कुमार जी ने कहते हुए कहा है कि बिहार के एक एक संविदा कर्मियों को नियमित किया जाएगा, जिनका भी अनुभव पाँच साल से ज़्यादा का है वो सभी संविदा कर्मी जो है नियमित हो जाएंगे, इसमें किसी भी प्रकार का डाउट नहीं है। एक बात और मैं क्लियर आप लोगों को कर देना चाहता हूँ, संविदा कर्मियों के लिए पहले चरण में जिनका नियमितीकरण होगा वो लगभग 20 से 25 विभाग आएंगे और जिनका अनुभव 10 साल से ज़्यादा का होगा वही लोग पहले चरण में नियमित होंगे। बाकी के जो संविदा कर्मी बचते हैं उन लोगों का नियमितीकरण प्रक्रिया जो है दूसरे चरण में होगा। लेकिन हाँ, आप लोगों का नियमितीकरण प्रक्रिया जो टोटल चौवालीस विभाग है, दो लाख चालीस हज़ार संविदा कर्मियों का लिस्ट जो जारी है, उसमें आप लोगों को जो है आने वाले लोकसभा चुनाव यानी आचार संहिता लगने से पहले पहले आप सभी संविदा कर्मी नियमित हो जाएंगे, ऐसा नीतीश कुमार जी ने गारंटी के साथ कहा है। और साथ ही साथ नीतीश कुमार जी ने कहा है कि संविदा कर्मियों को जो है डी ग्रेड की नौकरी दी जाएगी, यानी डी ग्रेड का दर्जा दिया जाएगा। जैसा कि आप सबको पता है ग्रुप डी का आप लोगों का दर्जा मिलेगा। आप ग्रुप डी की सैलरी क्या रहती है मैं आप सबको बता देना चाहता हूँ, अठारह सौ पे ग्रेड से लेकर के चौबीस सौ पे ग्रेड की सैलरी रहती है, यानी लगभग तीस हज़ार रुपये प्लस। साथ ही साथ नीतीश कुमार जी ने कहा है कि बिहार सरकार योजनाएं बना रही है T A D A plus H R A का, तो आशा करता हूं कि यह भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो आपसे मेरा एक ही रिक्वेस्ट है, आप लोग अपने सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह रेडी करके रख लीजिएगा, क्योंकि आप लोगों की ज्वाइनिंग तो पाँच साल पहले हो चुकी है, तो आप लोगों के पास अभी कोई लेटेस्ट डॉक्यूमेंट नहीं होगा। तो आप लोग अपने डॉक्यूमेंट वगैरह रेडी कर लीजिए, कभी भी आप लोगों को आवश्यकता पड़ सकती है, कभी भी अनाउंस हो सकता है कि बिहार के संविदा कर्मियों का नियमितीकरण प्रक्रिया शुरू हो गई। तो आप लोग अपनी तरफ से सतर्क रहिए, आप लोगों का नियमितीकरण जरूर होगा तो होगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।